वागर्थाविव संपृक्तो वागर्थप्रतिपत्ते जगतः पितरौ वंदे पार्वती परमेश्वरौ। नमस्कार, मैं हूँ रोहित चौबीसा। आज शिखा बंधन अर्थात चौटी बांधना, इस विषय को लेकर मैं आपके सामने उपस्थित हुआ हूँ। अतः शिखा किन किन जगह पर बंधन करना, किन किन जगह पर शिखा नहीं बंधन करना, शिखा बंधन नहीं करने के दोष और शिखा किस विधि से बांधे, इन विषयों के बारे में हम जानेंगे। सर्वप्रथम किन किन जगह पर शिखा बांधनी चाहिए और इनके बीच बीच में आने वाले कार्यों के महत्व के बारे में भी जानेंगे, जो इस प्रकार: स्नाने दाने जपे होमे संध्यायां देवतार्चने शिखा ग्रंथिं बिना कर्म न कुर्याद् वै कदाचन। स्नाने स्नान करते समय, स्नान के विषय में कहते हैं, शतम विहाय भुक्तव्यम सहस्रम स्नानमाचरेत। सौ काम छोड़कर भोजन करना चाहिए। सहस्रम स्नानमाचरेत, हजार काम छोड़कर स्नान करना चाहिए। दाने, दान करते समय दान की महत्ता बताई गई है। शतेषु जायते शूरः सहस्रेषु च पंडितः वक्ता दशसहस्रेषु दाता भवति वानवा। शतेषु जायते शूरः, सौ में से एक शूरवीर पैदा होता है। सहस्रेषु च पंडितः, हजार में से एक पंडित पैदा होता है। वक्ता दशसहस्रेषु, दस हजार में से एक वक्ता पैदा होता है। दाता भवति वानवा, और इन सभियों में से एक दानवीर पैदा होता है। जपे, जप करते समय किसके सान्निध्य में जप करने सर्वाधिक फल प्राप्त होता है? प्राप्ते अनंत शिव सन्निधौ, शिव के सान्निध्य में जप करने से अनंत गुना फल प्राप्त होता है। होमे, होम करते समय, संध्यायाम, संध्या करते समय, संध्या से लेकर छह प्रकार के ब्राह्मण के नित्य कर्म बताए गए हैं, जो इस प्रकार: संध्या स्नानं च पश्चैव देवतानां च पूजनं वैश्वदेवं तथा तिथ्यं षट्कर्माणि दिने दिने। संध्या, स्नान, जप, देवताओं का पूजन, वैश्वदेव तथा अतिथियों का सत्कार, यह छह प्रकार के ब्राह्मण के नित्य कर्म बताए गए हैं। यह जो यह जो छह कर्म के कर्म करता है वही ब्राह्मण कहलाने का अधिकारी होता है। देवतार्चने, देवताओं का अर्चन करते समय शिखा ग्रंथिम बिना कर्म, शिखा को बांधे बिगर न कुर्याद् वै कदाचन, इन कर्मों को नहीं करना चाहिए। संक्षिप्त में मैं आपको इसका अर्थ बता देता हूँ। स्नाने, स्नान, दान, जप, होम, संध्या और देवताओं का अर्चन करते समय शिखा ग्रंथि यानी शिखा को बांधे बिगर इन कर्मों को नहीं करना चाहिए। किन किन जगह पर शिखा को छोड़ देना चाहिए? जो इस प्रकार स्नाने भोजने चैव तथा मूत्रपुरीषयोः मैथुने च शवस्कंधे शिखां षट्सु विसर्जयेत्। स्नाने स्नान करते समय, भोजने पूर्व में मैंने बताया शतम विहाय भोक्तव्यम, सौ काम छोड़कर भोजन करें। तथा मूत्र पुरुषयोः मलमूत्र आदि त्याग करते समय, मैथुने मैथुन और शवस्कंधे शव यानी मुर्दे को कंधे पर रखते समय, शिखां षट्सु विसर्जयेत्, इन छह स्थानों पर शिखा को छोड़ देना चाहिए। संक्षिप्त में स्नान, भोजन, मलमूत्रादि त्याग करते समय, मैथुन और मुर्दे यानी शव को कंधे पर रखते समय, इन छह स्थानों पर शिखा को छोड़ देना चाहिए। मनु ऋषि के मत के अनुसार शिखा किन किन स्थानों पर छोड़ देनी चाहिए? शौचेऽथ शयने संगे भोजने दंतधावने शिखा मुक्तिं सदा कुर्यात् इत्येतन्मनुरब्रवीत्। शौचे मलमूत्रादि त्याग करते समय, शयने संगे साथी के साथ शयन करते समय, भोजने भोजन करते समय, दंतधावने दातुन ब्रश करते समय, शिखा मुक्तिम सदा कुर्यात्, इन स्थानों पर सदैव शिखा को छोड़ देनी चाहिए। इत्येतन् मनुरब्रवीत्, ऐसा मनु ऋषि कहते हैं। यह मनु ऋषि का मत है। अब शिखा नहीं बांधने के दोष और शिखा किस प्रकार से बांधें? अमंत्रो दीयते ग्रंथि जपो होमो वृथा भवेत् स्मृत्वोंकारं च गायत्रीं निबध्नीयात् शिखां ततः। अमंत्रो दीयते ग्रंथि, यदि बिगर मंत्र बोले शिखा को बांध दी जाए तो जपो होमो वृथा भवेत्, तो किए गए जप और होम व्यर्थ यानी निष्फल हो जाता है। स्मृत्वोंकारं च गायत्रीम, अतः ओम या गायत्री मंत्र का उच्चारण करने के बाद निबध्नीया शिखां ततः शिखा को बांधनी चाहिए। संक्षिप्त में यदि बिगर मंत्र बोले शिखा को बांध दी जाए तो किए गए जप और होम व्यर्थ यानी निष्फल हो जाता है। स्मृतवोंकारं च गायत्रीम, इसलिए ओम या गायत्री मंत्र का उच्चारण करने के बाद ही शिखा को बांधनी चाहिए। जो भी व्यक्ति यज्ञोपवीत धारण नहीं करता हो, शिखा नहीं रखता हो, वह व्यक्ति जो भी पुण्यादि कर्म करता है वह पुण्यादि कर्म नहीं के बराबर हो जाता है। इन्हीं कारणों से यज्ञोपवीत धारण और शिखा को रखना बहुत ही महत्व बताया गया है। यदि यह हमारा विचार आपको अच्छा लगे तो अधिक से अधिक शेयर करें। जयतु भारतम, जयतु संस्कृतम। अस्तु। ओम प्रणम्यते नम्यते च।